लगवग अभी सुभा के आठ बजे है और आज संडे है हालो गाइस गूड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टो माई न्यू ब्लॉग तो कैसे हो आप लोग? I hope कि मस्त होंगे और स्वस्त होंगे तो गाइस मैं काफी दिनों के बाद इस तरह का ब्लॉग बना रहा हूँ मैं तो कुछ और ही समझ रहा था और आज मैं आया हूँ अपने खेत के तरफ जो कि आप देख सकते हो चारो बगल आप देख सकते हो शिर्फ धान का ही खेत नजार आ रहा होगा और पिछले बार मैं अपने खेत पे आया था जब धान का रोपाई सब हो रहा था तो अभी आप देख सकते हो धान थोड़ा थोड़ा धान सब भी निकल गया है तो आईए मैं आप लोगों को अपने इधर का थोड़ा सा नजारे आप लोगों को इस ब्लोग के माधियम से दिखाता हूँ कि कैसा माहोल है इधर अब इतना ज्यादा कादा सब है ना क्या बताओ कादा भी देख सकते हो थोड़ा थोड़ा धान भी हो गया इधर कुछ भी कह लो भाई कहीं भी घुम लो लेकिन जो मजा अपने खेत पर घुमने में है न वो मजा कहीं नहीं है और अभी मेरे हाथ में जो है ना सेलफी श्टीक है जो कि आप लोगों को एकदम मस्त नजारे दिख रहा होगा एकदम मौसम भी आप मौसम भी देख सकते हो काफी अच्छा हो रखा है यह देखो और लगवग अभी सुभा के आठ बजे है और आज संडे है और मैं आज जिम भी नहीं गया था तो सोचा कि चलो आज भाई इधर अपना थोड़ा खेत के इधर टूर किया जाए कि कैसा मा होल है इधर खेत का और भाई मैं ब्लॉग बंद कर दिया था ना तो मेरा चैनल भी डाउन हो गया है बहुत ज्यादा डाउन हो गया चैनल मेरा इतना खुबसूरत नजारे को केमरे में रिकॉर्ड करने से मैं खुद को रोक नहीं पाता हूं इसलिए भाई क्या बता हूं य पिछ्ले बार भी देखा हो गा कि मैंने काफी सारे रिकॉर्ड की हैं ऐसे-ऐसे यE वाले नजारे में अब यह रहा मेरा गाहे देंखो पीछे पीछे आप लोगों को मेरा दिक रहा होगा यह है मेरा गाह और मैं आप लोगों को कुछ दिखाता हूं यह देखो यह देखों यह अपना दोस्त है जो कि खेत की रखवाली करता है पीछे से दिखाता हूँ यह देखो इसके हाथ में एक डंडा है और यह रात वर खेत की रखवाली यही करता है तो गाईस आज के इस छोटे से वीडियो में इतना ही मिलेंगे अगले वीडियो में और अगले ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई फेस्बूक पे आप लोगों को फोलो का बटन दिख रहा होगा और यूट्यूब पे सस्क्राइब का बटन यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा तो सस्क्राइब जरूर कीजेगा और फेस्बूक पे फोलो जरूर कीजेगा ठीक है तो बाई बाई मिलते हैं अगले वीडियो मे और अगले ब्लॉक में